अलो फ्रेंट्स स्वागत फिर्शेंग का अपने इंट्वी चनल पर एनक्स पाड़े जिसाल गुरू आज आपने बात करने वाले एक बहुत इंपॉर्डे मुद्धे पर वह है बिहार बिधन परिशत एसो और ओफिस एटनेरेंट का जो आज एडमिट कार्ड जारी होने वा अठारा तारीक को यानि आज के डेट में इसम का जो है नोट्विकेशन जारी किया गया था क्या सभी अभ्यार बिधन पर से चुवाले के बिग्या पसंख्या दो और तीन चुकि दो में हमारा था एसो था और तीन में हमारा ओफिस अटेंडन्न था कि अंतर का तिरिक्त प अब ये बहुत बड़ा एक कैसकते हैं सौकिंग था उन तमाम बच्चों के लिए जो बच्चे अपने कमर कस चुके थे पहले दो कारण थे एक्जाम ना करवाने के एक तो सब्सक्र बड़ा लोग सबा चुनाओ चल रहा था उसमें काफी ज्यादा हमारे जो ऑफीसियर स्टा बहुत बड़ा सवाल के खेरे में कह सकते हैं आयोग को रखता है जो कि बिहार विधान परिशत इससे पहले आज तक कभी ऐसा किया नहीं है लेकिन फिर अगर यह कर रहा है तो सोचना तो पड़ेगे भईया कि अब आप लोगों ने क्या किया चुकि पहले यह मिला करके ती दीजरी बाइजाम क्यांडेट कैसिल होने का मतलब है कि इस पर कहीं ना कहीं एक कह सकते हैं कमंडेवल मोड में निंदनिये मोड में इसकी हमनों बात करेंगे और हाला कि सा क्या कारण हमें आपको कल फाइनली बताऊंगा क्या चुकि कारान जाहिट सी बात है बिना कारने कर वा लिया था कुछ बच्चों मैंसे की रजरम ट्रेंगे टिकट कर वा लिया है अभी दो उपर तक शोर था कि भाईया एडमिट कार्ड आजाएगा और बच्चों का तेश तरे को एजाम होगा और उसके बाद जो है वो आगे के प्रिक्रिया के लिए जोर सोर से लगाया लेकिन अचानक से यह मुईरी भी शॉकिंग निए अब हाला कि क्या कारण ही है तो डिपार्टमेंट के अंदर जाकर के पता चलेगा कि या किस क्लाउस उसको रोका गिया है और फाइनली जो रोकने की बात आ रही है तो मैं उस पर फोकस करूंगा और आप लोग को कल फाइ एक्जाम नहीं होती है और कोई भी जिन्दगी का या आखरी पढ़ाओं नहीं है आपके पास और भी मोहके मिलेंगा या बढ़ने के लिए इस यह तुरह मेहनत कीजिएगा और मुझे में मुझे कल तक का समय दीजे कल मैं इस पर फाइनली एक सामय वीडियो लेकर आओंग